हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे october में जो पेपर हुआ अभी 20 october को maths का, उसमें सेक्शन ए ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ, उसमें बी, सी और डी सेक्शन रिमेनिंग है, तो वो हम इस वीडियो में तीनों ही सेक्शन कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, सेक्शन ए के लिए आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सेक्शन बी जो है वो क्वेश्चन नंबर 17 से 26 तक 2 मार्क्स के क्वेश्चन है। ठीक है, टोटल 10 क्वेश्चन है जिसमें ट्वेंटी मार्क्स आपको मिलेंगे। तो देखो क्वेश्चन नंबर 17 देखो क्या दिया हुआ है। Use Euclid's division algorithm to find HCF of 231 and 396। Euclid division algorithm का यूज़ करना है और हमें एचसीएफ फाइंड करना है। तो उसका हम किस तरह से यूज़ करते हैं, डिवाइड में हम जो लिखते हैं कि जो बिगर नंबर होता है 396 उसको हम इस तरफ लिख देते हैं और जो छोटा नंबर होता है उससे हम डिवाइड करते हैं 231 से। और जब भी हम 396 को 231 से डिवाइड करेंगे तो 165 रिमाइंडर बचेगा। सिमिलर पैटर्न क्या होगा, 231 जो है वो यहाँ चला जाएगा और 165 यहाँ पे। तो 231 को हम 165 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा 66। तो हमें कब तक ये प्रोसेस करनी होती है, जब तक रिमाइंडर ज़ीरो ना आ जाए। और रिमाइंडर ज़ीरो किसको डिवाइड करने से एंड में आता है, तो यहाँ पे 33 है। तो H C F of 231 and 396 answer क्या रहेगा, 33। ये सारे क्वेश्चन डायरेक्टली लिए हुए हैं क्योंकि ये सिंपल क्वेश्चन है, जिसमें ज़रूरत पड़ेगी उसमें मैं एक्सप्लेन करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि find LCM and HCF of 12, 15 and 21 by applying prime factorization method. तो ये प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड हम अच्छे से जानते हैं इसको और हम काफ़ी टाइम से इसको करते हैं एलसीएम एचसीएफ, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह प्राइम फैक्टराइजेशन कर लिया, फिर उन्हें पावर में लिख लिया, 12 को इस तरह से, 15 को इस तरह से और 21 को इस तरह से। एचसीएफ का मतलब क्या होता है, product of smallest power of each common prime factor. तो यहाँ पे जो कॉमन कौन है सबसे पहले देखो तो 3 है और उसमें भी स्मॉलेस्ट पावर देखना होता है, तो सबका एक ही है, तो three raise to one is equal to three. H C F क्या होगा, 3 होगा। एलसीएम में product of greatest power of each prime factor, हर एक प्राइम फैक्टर को देखा जाता है कि टू रेस टू टू है तो यहाँ पे देखो टू रेस टू टू है, यहाँ पे नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि वो यहाँ पे नहीं, टू रेस टू ज़ीरो है यहाँ पे, टू रेस टू ज़ीरो मतलब वन ही होता है, और यहाँ भी नहीं है मतलब टू रेस टू ज़ीरो। अब हाईएस्ट पावर देखो टू रेस टू टू है तो उसे यहाँ पे लिया है, 3 में हाईएस्ट पावर क्या है, तो 3 में सबका 1 है तो वही ले लेंगे, 5 तो 5 यहाँ पे 1 है तो वही ले लिया, और 7 भी 1 है तो two raise to two into three into five into seven, तो 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4 into three into five into seven, तो आंसर हो जाएगा 420 एलसीएम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, show that five root seven is a irrational. देखो इरेशनल के जितने भी प्रूफ है वो हम कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से यूज़ करते हैं। ठीक है, तो उसे आगे हम देखते हैं।
कि सपोज फाइव रूट सेवन को हमने क्या ले लिया, रेशनल ले लेते हैं हम, अजम्पशन कहते हैं जिसे लेना, ठीक है। अगर वो रेशनल होगा तो वो of course a by b के फॉर्म में होगा, और ए बाई बी वो भी कैसे, को प्राइम होते, जहाँ पे b not equal to zero होता है। तो ये जो रूट सेवन है उसे वही रखा हमने और फाइव को हमने डिनोमिनेटर में भेज दिया, तो root seven is equal to क्या होगा, ए बाई फाइव बी। अब a by five b is a rational number because यहाँ पे ए और बी हमने जो को प्राइम लिए थे वो इंटीजर्स है, ठीक है। तो ए बाई फाइव बी वो रेशनल नंबर है, तो उसके हिसाब से एल एच एस और आर एच एस के हिसाब से क्या है कि ये अगर रेशनल हुआ तो रूट सेवन भी रेशनल होना चाहिए। But this contradict the fact that root seven is a irrational number. हम जानते हैं रूट में root two, root three, root five जिनके रूट परफेक्ट नहीं निकलते वो सारे के सारे क्या है, इरेशनल नंबर है। इसलिए हमारा अजम्पशन क्या था, फॉल्स था। तो फाइव रूट सेवन क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन वो भी काफ़ी ईजी है। H C F of three zero six and six five seven is equal to nine. H C F दिया हुआ है, दो नंबर दिए हुए, तो हमारा फॉर्मूला लगेगा जो प्रोडक्ट ऑफ नंबर वाला है कि product of number is equal to H C F into L C M. H C F हमें दिया हुआ है नाइन, एल सी एम हमें फाइंड करना है, प्रोडक्ट ऑफ नंबर ये रहा, इसे सॉल्व करोगे आपको आंसर मिलेगा two two three three eight. Next question देखते हैं twenty. Without actually performing the long division state whether the following rational number will have terminating decimal expansion और non terminating repeating decimal expansion. तो देखो टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग के लिए क्या होता है, तो टर्मिनेटिंग के लिए क्या होता है कि अगर डिनोमिनेटर आपका टू के पावर में है या तो फाइव के पावर में है, कोई भी, हम two raise to m into five raise to n वाला लेते हैं, अगर अकेला टू नीचे है, अकेला फाइव है या टू और फाइव दोनों ही है किसी भी पावर में, तो वो टर्मिनेटिंग होता है। पर इन तीनों सिचुएशन के अलावा, अकेले टू के अलावा, अकेले फाइव के अलावा, टू और फाइव के अलावा कोई अगर तीसरा नंबर आ जाता है दूसरा इसके दोनों के अलावा, तो वो क्या हो जाता है, नॉन टर्मिनेटिंग हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल सेवनटीन है तो नीचे एट मतलब टू रेस टू क्यूब होता है, ठीक है, तो सिर्फ टू का है वो नीचे, इसका मतलब क्या हुआ है, टर्मिनेट हुआ, ठीक है, तो ये क्या होगा, टर्मिनेटिंग होगा। Twenty nine upon three four three, तो थ्री फोर थ्री देखो, थ्री फोर थ्री आप देखोगे तो आई थिंक ये सेवन का क्यूब है, forty nine into seven, seven nine ज़ा सिक्सटी थ्री, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और सिक्स, हाँ तो ये सेवन का क्यूब है। अब मुझे डिनोमिनेटर में क्या चाहिए, या तो टू रेस टू कोई भी पावर, या तो फाइव रेस टू कोई भी पावर, या तो टू और फाइव दोनों हो तो भी चलेंगे। यहाँ पे तो टू और फाइव दिख ही नहीं रहे, सेवन है, तो ये क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग होगा। ओके, तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन था।
Question number twenty one, solve the following pair of linear equation by substitution method. तो देखो x प्लस वाई बराबर क्या दिया हुआ है, फोर्टीन दिया हुआ है। तो सब्सटीट्यूशन मेथड में हम क्या करते हैं, किसी भी वेरिएबल को एक तरफ रख देते हैं और उसकी वैल्यू निकाल देते हैं। तो x के बराबर पहले इक्वेशन से इसको फर्स्ट इक्वेशन नाम दे देते हैं और इसको सेकंड। तो उसका आंसर आया x is equal to fourteen minus y. उसे हम पुट करते हैं सेकंड इक्वेशन में, पुट इन सेकंड इक्वेशन। तो देखो x is equal to हमने क्या रखा, fourteen minus y, minus y is equal to four. तो फोर्टीन माइनस क्या हो जाएगा, two y is equal to four. तो हम एक तरफ ले जाते हैं y को और दूसरे नंबर को दूसरी तरफ ले आते हैं। फोर को हम इस तरफ ले गए, y को हम चेंज किया। फोर्टीन माइनस फोर हो जाएगा ten is equal to two y. तो y is equal to क्या होगा, टेन बाई टू फाइव। तो y is equal to five आया, उसी को हम कहाँ रखेंगे, इसी इक्वेशन में रख देते हैं। तो x is equal to fourteen minus five is equal to कितना आएगा, नाइन। तो ये सब्सटीट्यूशन मेथड इस तरह से किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। Find the zeros of the polynomial x square minus three and verify the relationship between the zeros and the coefficient. तो ये पॉलिनोमियल दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम उसके जीरोस निकाल देते हैं। ठीक है, जीरोस निकालना है यानी कि उनके सॉल्यूशंस निकालना। एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, तो इसमें मिडल टर्म नहीं है। ठीक है, हम हर एक जो पॉलिनोमियल होता है उसको स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ कंपेयर करते हैं। ये वाला a x square plus b x plus c. ठीक है, तो यहाँ पे तो देखो एक्स स्क्वायर है, यानी कि ए एक्स स्क्वायर अगर मैं अच्छे से देखूँ इसको कंपेयर करते हुए, ओके, इसको इसी के फॉर्म में लिखते हैं एक्स स्क्वायर, बीच में एक्स का टर्म नहीं है तो हम ज़ीरो इंटू एक्स लिख सकते हैं और माइनस थ्री। तो इसे कंपेयर किया जाए तो ए के बराबर है वन, एक्स स्क्वायर के पास कोई नहीं है मतलब वन होता है, एक्स है ही नहीं तो ज़ीरो हो जाएगा बी, और c is equal to minus three. ठीक है, तो अब इसका हम ज़ीरोज़ निकालते हैं। तो देखो एक्स स्क्वायर माइनस थ्री को मैं कैसे लिख सकता हूँ, ये कुछ इस तरह से बनेगा, x square minus root three का स्क्वायर। ठीक है, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है, तो a square minus b square क्या हो जाएगा, a minus b a plus b. इसका मतलब एक बार एक्स के बराबर पॉजिटिव रूट थ्री है और एक बार x is equal to negative root three. तो इसको हम उनका रिलेशनशिप वेरीफाई करें, ये मिल गए हमारे ज़ीरो। अब हम रिलेशनशिप वेरीफाई करते हैं, तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है हमारा, alpha plus beta is equal to minus b by a. तो एक ज़ीरो को हम अल्फा ले लेते हैं रूट थ्री, दूसरे ज़ीरोज़ को नेगेटिव रूट थ्री को बीटा ले लेते हैं, इज इक्वल टू सामने माइनस है और बी क्या है हमारे पास ज़ीरो है और ए क्या है हमारे पास वन। तो root three minus root three क्या आएगा ज़ीरो, और ज़ीरो बाय वन क्या हो जाएगा ज़ीरो, यानी कि ये L H S is equal to R H S हो गया। तो ये रिलेशनशिप वेरीफाई हो गया। सिमिलरली हम प्रोडक्ट वाला फॉर्मूला देख लेते हैं, alpha beta is equal to c by, तो अल्फा था हमारे पास रूट थ्री, बीटा था हमारे पास नेगेटिव रूट थ्री, और c जो हमारे पास है, c कितना है, नेगेटिव रूट थ्री, और a क्या है हमारे पास वन, तो प्लस माइनस है ये दोनों, ठीक है, तो माइनस होगा, root three into root three three हो जाएगा, minus three upon one minus a. तो इसमें L H S equal to R H S हुआ, यानी कि रिलेशनशिप वेरीफाई हो गई जो जीरोज और कोएफिशिएंट के बीच होती थी, ठीक है। तो ये हमारा 22 क्वेश्चन था। उसके और का क्वेश्चन देखते हैं, find the zeros of the quadratic polynomial six x square minus three minus seven x. तो इसका हम मिडल टर्म जैसे स्प्लिट करते हैं वैसे ही करना है। सेवन एक्स को हम बीच में ले लेंगे क्योंकि उसी तरह से हम डिसेंडिंग पावर में लिखते हैं एक्स स्क्वायर के। तो देखो six x square minus nine x plus two x minus three, six three ज़ा जो एटीन होता था, नाइन टू ज़ा हमने स्प्लिट किया, फिर उसमें से थ्री एक्स कॉमन निकाल दिया, जो बेसिक चीज़ें होती हैं, और इस तरह से हमें रूट मिल जाएंगे। इसको मैं हटा देता हूँ, नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो थ्री एक्स प्लस वन के बराबर ज़ीरो और टू एक्स माइनस थ्री के बराबर ज़ीरो। फिर आप एक्स की वैल्यू निकाल दो, प्लस वन उस तरफ लेके या थ्री उस तरफ लेके, तो एक वैल्यू मिल जाएगी नेगेटिव वन बाई थ्री और एक वैल्यू मिल जाएगी थ्री बाई टू। तो यही हमारे ज़ीरो है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Question number 23, find the ratio in which the y axis divide the line segment joining the points five minus six and minus one minus four. और उसी के और में है, ऐसे ही दो पॉइंट दिए हुए और हमें रेशियो पूछा है एक्स एक्सिस से। अब देखो सबसे पहले तो अगर ऐसा कोई एमसीक्यू आ जाए तो भी आप कर सकते हो, इसका शॉर्ट ट्रिक है, सुनना ध्यान से, आंसर आपको पहले ही पता चल जाएगा कि वाई एक्सिस से डिवाइड होता है ना, तो आपका answer always x one upon x two होता है, और अगर एक्स एक्सिस से पूछे तो आपका आंसर होता है y one upon y two. ये मान लो एक्स वन वाई वन है पहले क्वेश्चन के लिए और ये है एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो वाई एक्सिस से डिवाइड पूछा है ना, तो आपका answer x one upon x two ही होगा। एक्स वन कितना है फाइव और एक्स टू कितना है माइनस वन। अब देखो रेशियो कभी नेगेटिव में नहीं होता, तो ये नेगेटिव वन लिखना ही नहीं है हमें, सिर्फ फाइव बाई वन। तो आपका आंसर आएगा फाइव इज टू वन। अभी हम प्रूव भी करेंगे उसको। सिमिलरली अगर वाई एक्स एक्सिस से पूछा है तो y one upon y two, y one कितना है यहाँ पे, इसको एक्स वन वाई वन ले लो और इसको एक्स टू वाई टू ले लो, तो वाई वन होगा आपका नेगेटिव फाइव और वाई टू होगा आपका सिर्फ फाइव। नेगेटिव को हमें ध्यान में नहीं लेना है, तो फाइव बाई फाइव क्या हो जाएगा वन अपॉन वन। तो सेकंड का आंसर है one upon one, direct answer मिला। अब उसको हम मेथड से भी करते हैं, ठीक है। ये शॉर्टकट है, अच्छे से याद रखना इसको, एमसीक्यू में अगर क्वेश्चन आता है तो ईजी होगा। चलो ओके, देखो ये 23 क्वेश्चन है, A minus five minus six and B minus one minus four, हम इसकी बात कर रहे हैं पहले, ठीक है। वाई एक्सिस से डिवाइड करा था हमने, बीच में कोई पॉइंट ले लिया पी जीरो वाई।
So P be the required point और पी वाई एक्सिस पे तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो होगा। अब अगर हम रेशियो फाइंड करना होता है तो हम रेशियो क्या लेते हैं, के इज टू वन ले लेते हैं इसको, और फिर उसके बाद हम हमारा फॉर्मूला लगा देते हैं कि एम वन आपने क्या लिया, के लिया, एम टू आपने क्या लिया, one, x one y one है हमारे पास फाइव और minus six, x two y two है हमारे पास माइनस वन माइनस फोर, और एक्स हमारा ज़ीरो है, वाई बराबर वाई। एक ही कोऑर्डिनेट से हमारा काम बन जाएगा क्योंकि हमें के इज टू वन फाइंड करना है। हम सिर्फ एक्स वाला फॉर्मूला ही लगाता हूँ, M one x two plus M two x one upon M one M two. X की वैल्यू हमारे पास कितनी है, ज़ीरो है, तो m one k into negative one plus one into five divided by k plus one. अब जैसे ही ये उस तरफ जाएगा ये पूरा स्टेप ज़ीरो हो जाएगा, तो मेरे पास ज़ीरो के बराबर क्या बचेगा, के इंटू नेगेटिव वन क्या हो जाएगा, माइनस के, फाइव वन ज़ा फाइव, तो फाइव उस तरफ चला जाएगा तो माइनस फाइव हो जाएगा, तो नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल, के के बराबर क्या मिला, फाइव, के के बराबर फाइव मिला, यानी हमारा रेशियो क्या लिया था हमने, सपोज किया था के इज टू वन, तो हमारा आंसर आया फाइव इज टू वन। ठीक है, जो हमने पहले ही आंसर जान लिया इसका फाइव अपॉन वन। रेशियो कभी भी नेगेटिव में नहीं होगा, उस बात को ध्यान रखना। ठीक है, तो ये ट्वेंटी थ्री हुआ। अब उसी तरह से ट्वेंटी थ्री जो और में दूसरा क्वेश्चन वो भी कर लेते हैं। तो देखो उसमें ए वन माइनस फाइव है, बी माइनस फोर फाइव है और पी एक्स ज़ीरो है। ठीक है, एक्स एक्सिस पे है ये। उसी तरह से सेम तरीके से ये क्वेश्चन होगा, तो उसी तरह से यहाँ पे दिया, इसमें वाई कंपेयर किया हुआ है हमने सिमिलर तरीके से। Five k is equal to five आएगा एंड में, और के के बराबर फाइव अपॉन फाइव क्या हो जाएगा, वन, तो आपका आंसर आएगा one is to one ratio. ठीक है, तो ये आपका आंसर है। उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं twenty four, find the quadratic polynomial with one upon four and one upon four as the sum and product of its zero respectively. अब देखो एनसीईआरटी में एक फॉर्मूला हमें दिया हुआ है इसी तरह से, p of x is equal to x square minus sum of zero into x plus product of zeros, product of zeros. तो हमारा आंसर इसी से बनेगा। तो हमें पॉलिनोमियल फाइंड करने को कहा है, x square minus sum of zeros का है, तो सम ऑफ जीरोस हमें क्या दिया है, one fourth of x, one fourth और एक्स वहीं का वही था, प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरो कितना दिया है, वन अपॉन फोर दिया हुआ है, वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, फोर एलसीएम ले लो, four x square minus x plus one, नीचे जो क्या है यहाँ पे फोर बचेगा। अब फोर जो पॉलिनोमियल होता है, ठीक है, वो सामने चला जाता है, वो पॉलिनोमियल एक्चुअली ज़ीरो होता है। ठीक है, तो four x square minus x plus one, तो हमारा आंसर क्या होगा, कौन सा पॉलिनोमियल होगा, p of x is equal to answer होगा four x square minus x plus one.
ठीक है, ये हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Solve the following pair of linear equation by elimination method. ठीक है, एलिमिनेशन मेथड से हमें करना है। तो x प्लस वाई के बराबर पाँच दिया है, two x minus three y के बराबर फोर दिया है। तो एलिमिनेशन मेथड में हम क्या करते हैं कि दोनों किसी x को या तो y को हम इक्वल करते हैं मल्टीप्लाई करके। तो देखो पहले वाले इक्वेशन को हमने इक्वेशन नहीं टू से मल्टीप्लाई किया है, ठीक है, क्योंकि सेकंड वाला इक्वेशन टू से स्टार्ट होता है। तो क्या हो जाएगा two x into two y plus five two ज़ा टेन, और नीचे वाला वही का वही two x minus three y is equal to four. अब उसमें से क्या करेंगे, किसी एक इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन टू फ्रॉम थ्री। तो क्या हो जाएगा यहाँ से, अगर देखो यहीं पे सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन रिवर्स हो जाते हैं, माइनस का प्लस हो जाता है, टेन में से minus four, two x minus two x zero plus two y plus three y, five y हो जाएगा, और टेन माइनस फोर सिक्स हो जाएगा। तो वाई के बराबर क्या आएगा, सिक्स बाय फाइव। तो वाई की वैल्यू अगर ऐसे आ गई तो हम उसे एक्स के अंदर रख देंगे। ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या है, x plus y is equal to five है, तो वाई को इस तरफ ले जाएंगे तो फाइव माइनस वाई हो जाएगा, और वाई की वैल्यू हम लेके आए सिक्स बाय फाइव, तो x is equal to क्या आएगा, नाइनटीन बाय फाइव। तो x is equal to nineteen by five and y is equal to six by five. इस तरह से ये क्वेश्चन होगा। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की बात करते हैं, two x plus y is equal to five and three x plus two y is equal to eight. ठीक है, तो देखो वही दो इक्वेशन है, two x plus y minus five is equal to zero, three x plus two y minus eight is equal to zero. इसे लिखा कैसे जाता है पहले इसे समझते हैं कि एक्स के जो कोएफिशिएंट है उनको ऐसे ही लिख दो, टू और थ्री, फिर वाई के कोएफिशिएंट है वन टू वैसे ही लिख दो, और माइनस फाइव माइनस एट है वैसा ही रखो, और टू और थ्री को एक और बार एक्स्ट्रा लिख लो। ठीक है, ये पूरा हो गया अच्छे से, इतना इस तरह से लिखना है। अब x के नीचे आप क्या रखोगे सबसे पहले, तो इसे अच्छे से समझना है, x के नीचे आप क्या रखोगे, तो x के नीचे आप यहाँ पे अगर x के नीचे यहाँ पे लिखना है तो x वाले इस लाइन को नहीं काउंट करेंगे हम, तो देखो सिर्फ ये लिखेंगे one upon two and minus five minus eight, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस एट इंटू वन और फॉर्मूले की वजह से बीच में माइनस आता है, और टू इंटू माइनस फाइव, ये वाला माइनस यहाँ पे रखा हुआ है, ये x के नीचे रखेंगे। अब y की बात करते हैं इज इक्वल टू वाई, तो y के नीचे हम कैसे रखते हैं, तो y वाली लाइन को छोड़ दो, तो y वाली लाइन के नीचे क्या आएगा यहाँ पे टू थ्री और माइनस फाइव एट। तो देखो यहाँ पे हम किस तरह से लिखेंगे, यहाँ पे थ्री इंटू माइनस फाइव, यानी ये three into minus five minus two into minus eight, जैसा कि अभी लिखा वैसे ही। सिमिलरली वन के नीचे क्या रखेंगे, तो वन के नीचे ये वाली लाइन हम नहीं रखेंगे। ठीक है, देखो ये हम काउंट नहीं करेंगे, तो टू टू ज़ा फोर और थ्री वन ज़ा यहाँ पे लिखेंगे। ओके, तो अब हम इसकी बात करते हैं, नीचे कैलकुलेशन की बात करते हैं। तो क्या हो जाएगा, माइनस एट वन ज़ा minus eight, minus minus plus two five ज़ा टेन, एक्स अपॉन टू हो जाएगा टेन माइनस एट। सिमिलरली यहाँ पे three into minus fifteen, minus minus plus हो जाएगा वाई अपॉन वन, और यहाँ पे टू टू ज़ा four minus three is equal to one. अब इसे कंपेयर करेंगे कि एक्स बाई टू को पहले किसके साथ कंपेयर करेंगे, इसके साथ, is equal to one upon one, तो x is equal to two हो जाएगा। सिमिलरली वाई बाई वन के साथ भी वन अपॉन वन कंपेयर करेंगे, ठीक है, तो हमें y is equal to one मिल जाएगा। ओके, तो इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है। लास्ट ईयर मेथड कैंसिल था, बट इस बार सिलेबस रिडक्शन में कुछ है नहीं, इसलिए ये मेथड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty six. A box contain five red marbles, eight white marbles and four green marbles. One of marble is taken out box at random. What is the probability that marble taken out will be red और नॉट ग्रीन? तो सबसे पहले हम रेड के लिए देखते हैं, इसका आंसर तो हमें डायरेक्ट मिल जाएगा कि फाइव रेड है, टोटल कितनी है फाइव और आठ थर्टीन और फोर सेवनटीन, तो फाइव बाई सेवनटीन हमारा आंसर हुआ। फेवरेबल आउटकम कितना है, पाँच है, फेवरेबल मीन्स जो हमें चाहिए वो, तो रेड के लिए कितनी है, फाइव है, ठीक है, यहाँ पे रेड आएगा, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ मार्बल कितना है, फाइव एट और फोर यानी सेवनटीन, तो हमारा आंसर हो जाएगा five by seventeen. Next question देखते हैं, नॉट ग्रीन. तो ग्रीन के अलावा जितनी भी है उसे काउंट कर लो, तो ग्रीन के अलावा कितनी है, एट है और फाइव है, तो दोनों की प्रोबेबिलिटी हमने यहाँ पे लिख दी, एट प्लस फाइव कितना हो जाएगा, थर्टीन अपॉन सेवनटीन। अब देखते हैं सेक्शन सी, ये था सेक्शन बी। सेक्शन सी देखो ट्वेंटी सेवन से लेके थर्टी फोर और सबके थ्री मार्क्स है, ठीक है, टोटल एट क्वेश्चन है जो ट्वेंटी फोर मार्क्स आपको देते हैं। तो क्वेश्चन को अच्छे से देखते हैं कि ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, check whether the first polynomial is a factor of the second polynomial by dividing the second polynomial by the first polynomial. यहाँ पे बाय होना चाहिए, ठीक है, तो यानी कि ये जो है चेक करना है हमें कि ये जो उसका फैक्टर है या नहीं। तो देखो फैक्टर होने के लिए इसका कॉन्सेप्ट क्लास नाइन्थ में आता था कि x के बराबर माइनस टू देख लो, ठीक है, हम उसमें इस तरह से चेक करते थे कि x is equal to x plus two के बराबर ज़ीरो रखो और x के बराबर माइनस टू मिलेगा, और उसी माइनस टू को इसमें पुट करो तो आपको ज़ीरो आंसर मिलता है क्या, तो वो उसका पॉलिनोमियल होता था। पर हमें यहाँ पे लॉन्ग डिवीजन सिखाया गया है टेंथ में, तो हमें उस मेथड से करना है, ठीक है। तो देखो उसे हम किस तरह से लिखते हैं कि ये सारा एक्चुअली एग्जाम्पल बुक का है तो मैंने वहीं पे डायरेक्टली पूरा ले लिया है, तो आप उसमें से भी सीख सकते हो इसको डायरेक्टली डिवाइड किस तरह से करेंगे। तो ये जो है तो रिमाइंडर थ्री मिला, तो इसकी वजह से ये होगा, यहाँ पे क्या कहा है हमें, फैक्टर है या नहीं वो चेक करना था, तो ये फैक्टर नहीं होगा। अगर रिमाइंडर ज़ीरो मिलता तो वो फैक्टर हो जाता। तो हमारा आंसर होगा कि first polynomial is not a factor of second polynomial. Okay, remainder होता है तो सॉरी रिमाइंडर ज़ीरो होता है तो आपका आंसर आता है कि वो फैक्टर है, और अगर रिमाइंडर कोई भी नंबर बचता है तो वो नहीं होता है फैक्टर उसका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। How many two digit number are divisible by three. तो divisible by three two digit कहाँ से स्टार्ट होते हैं? स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर होता है टेन, उसके बाद इलेवन और उसके बाद ट्वेल्व। तो ट्वेल्व से स्टार्ट होते हैं जो थ्री से डिविजिबल होते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि ट्वेल्व, फिफ्टीन, एटीन, ट्वेंटी वन हमारी जो ए पी है वो कहाँ तक जाएगी, लार्जेस्ट टू डिजिट नंबर तक, यानी नाइन्टी नाइन। नाइन्टी नाइन भी थ्री से डिविजिबल है इसलिए यहाँ पे रखा हुआ है। ठीक है, कितने नंबर फाइंड करने हैं, यानी हमें फाइंड करना है एन। ए एन हमें दिया हुआ है लास्ट टर्म नाइन्टी नाइन दिया हुआ, हम ए एन भी लिखते हैं और एल भी लिखते हैं, दोनों में से जो चाहिए हो। A is equal to twelve है और डी इज इक्वल टू थ्री है डिफरेंस, तो A N is equal to A plus N minus one D. तो ए एन हमारे पास नाइन्टी नाइन है, ए के बराबर twelve, N minus one, D है थ्री। तो हमें इसे सॉल्व करते जाएंगे तो हमें एन मिल जाएगा थर्टी। ठीक है, तो ऐसे कितने नंबर होंगे, थर्टी नंबर्स होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कि how many multiples of four lie between ten and two fifty. तो टेन और टू फिफ्टी के बीच में कितने मल्टीपल्स है फोर के? सेम क्वेश्चन, मतलब फोर के टेबल में कितने नंबर आते हैं, तो वो भी ट्वेल्व से स्टार्ट होंगे, ट्वेल्व, फोर्टीन, सॉरी फोर्टीन नहीं होगा, twelve, sixteen, twenty up to two forty eight. अब देखो लास्ट टर्म कैसे निकाला, उसके बहुत सारे तरीके हैं। पहला तरीका मैं बताता हूँ। हम पहले तो ऐसे सोच सकते हैं कि ये कोई इतने नंबर हम लिख लेते हैं, ठीक है। अब हम डिसाइड करते हैं कि फोर है ना, तो फोर की डिविजिबिलिटी आती होगी आपको, प्रीवियस स्टैंडर्ड में पढ़ी है। फोर की डिविजिबिलिटी क्या होती है, लास्ट टू डिजिट फोर के टेबल में आते हो, तो देखो फिफ्टी नहीं आता है फोर के टेबल में, फोर्टी नाइन नहीं आता है, फोर्टी एट आता है, तो आपका ये लास्ट टर्म हो जाएगा। दूसरा, अगर ये नहीं आता है आपको, ठीक है, तो दूसरा क्या करो कि लास्ट टर्म कौन सा कहा है, टू फिफ्टी का है, तो उसको फोर से डिवाइड कर दो, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर और वन जीरो फोर टू ज़ा एट, और रिमाइंडर कितना बचे, टू बचता है ना, उसको टू फिफ्टी में से माइनस कर दो तो आपको डायरेक्ट डिविजिबल वाला मिल जाएगा टू फोर्टी एट। तो इस तरह से आप लास्ट टर्म फाइंड कर सकते हो। तो ए के बराबर ट्वेल्व है, डी डिफरेंस फोर है, A N is equal to two forty eight है। अगेन हमें एन ही फाइंड करना है, तो A N is equal to A plus N minus one D, सारी चीज़ें उसके अंदर रख दो, ठीक है, आपको एन के बराबर कितना मिलेगा, सिक्सटी। पेपर काफ़ी लेंदी है इसलिए मैं सारी चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, जो सॉल्यूशन वगैरह है आ, कोई चीज़ें वो आप डायरेक्टली कैलकुलेट कर सकते हो। तो एन के बराबर कितना होगा, सिक्सटी मल्टीपल्स आंसर आएंगे।
Question number twenty nine, x cube minus three x square plus x plus two by polynomial g of x, the quotient and remainder were x minus two and minus two x plus four respectively, find g of x. अब देखो एक पॉलिनोमियल दिया हुआ है, उसको डिवाइड किया गया है जी ऑफ एक्स से, यानी कि ये डिविडेंड है और ये डिवाइज़र है। उसका कोशेंट आपको दिया गया है एक्स माइनस टू और रिमाइंडर दिया गया है minus two x plus four. तो इसको अगर हम पूरे स्टेटमेंट में लिखें तो कुछ इस तरह से लिखते हैं कि dividend is equal to divisor multiply by quotient plus remainder. तो डिविडेंड आपको दिया गया है x cube minus three x square plus x plus two, divisor हमें पता है सिक्स जी ऑफ एक्स है, क्वोशेंट हमारे पास है x minus two and remainder हमारे पास है minus two x plus four. हम इन जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको हम ऊपर वाले इक्वेशन में रख देते हैं। तो इसे अगर हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो हमें जी ऑफ एक्स फाइंड करना है, तो जी ऑफ एक्स को हम क्या करेंगे, एक तरफ कर देंगे, बाकी नंबर को एक तरफ, ये उस तरफ चला जाएगा तो plus two x minus four हो जाएगा। तो उसे सॉल्व करेंगे हम तो मुझे जी ऑफ एक्स कितना मिलेगा, x cube minus three x square plus three x minus two divide में क्या मिल जाएगा, एक्स माइनस टू, ये जो मल्टीप्लाई में था वो। अब उसको हम डिवाइड करेंगे जिस तरह से हम करते हैं, एक्स क्यूब डिवाइडेड एक्स करके कोएफिशिएंट एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। उसी तरह से अगर हम डिवाइड करते जाएंगे हमें रिमाइंडर क्या मिल जाएगा, ज़ीरो मिल जाएगा। तो हमें आंसर क्या चाहिए था, इन दोनों का डिवाइजर क्वोशेंट आंसर चाहिए था, x cube minus three x square plus three x minus two divide x minus two, तो वो ऊपर कितना आता है, x square minus x plus one. तो हमारा आंसर होगा g of x is equal to x square minus x plus one. Next question देखते हैं, question number thirty. In an A P given A is equal to five, D is equal to three and A N is equal to fifty, find N and S N. तो सिंपली ये डायरेक्ट फॉर्मूले से होने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। हमें एन और एस एन फाइंड करना है, तो एन फाइंड करने हम ए एन का फॉर्मूला लगाएंगे, सारी वैल्यूज़ हमें दी गई है, पुट करेंगे हम तो एन हमें मिल जाएगा सिक्सटीन मिल जाएगा, ठीक है। फिर एस एन का फॉर्मूला रखेंगे, S N is equal to N by two two A plus N minus one D, या तो आप इसकी जगह पे एक और फार्मूला यूज़ कर सकते हो, S N is equal to N by two A plus L, क्योंकि अब तो आपके पास एन भी है, तो सिक्सटीन बाई टू ए है आपके पास फाइव और एल, एल यानी कि ए एन जो फिफ्टी दिया हुआ है, ठीक है। तो two into eight, eight into fifty five, तो आप ये फार्मूला भी यूज़ कर सकते हो, एट फाइव ज़ा फोर्टी और फोर फोर ज़ीरो, ठीक है। तो यही आंसर मिलेगा, आप इस फॉर्मूले से भी कर सकते हो, इससे भी कर सकते हो। थर्टी देखो, सिमिलरली ऐसा ही क्वेश्चन है, ए सेवन दिया हुआ है, ए थर्टीन दिया हुआ है, यानी एन के बराबर थर्टीन है, और डी और एस थर्टीन आपको फाइंड करना है। तो A is equal to seven, A thirteen is equal to thirty five, formula रखते हैं, हमें डी मिल जाएगा उसके हिसाब से, फाइंड डी पहले करना है इसलिए, तो डी हमें मिलेगा सेवन बाई थ्री, और एस एन का फार्मूला हम रख देंगे तो हमें एस एन भी मिल जाएगा। थर्टीन इंटू ट्वेंटी वन कितना होगा, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स और वन टू सेवेंटी थ्री, तो हमारा आंसर होगा टू सेवेंटी थ्री। ये सारे सिंपल कैलकुलेशन है, आप कर सकते हो, इसलिए मैं इसको नहीं कर रहा हूँ, वरना वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाएगी फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty one, check whether the five minus two, six four, seven minus two are the vertices of isosceles triangle. अब आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, कोई भी दो साइड उसकी इक्वल होती है उसे हम कहते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो हम इसको पी क्यू आर में ले लेते हैं ट्रायंगल में कुछ इस तरह से, P five minus two, Q six four and R seven minus two. तो कोई भी एक लेंथ ऑफ साइड निकालते हैं P Q, X two minus X one square, Y two minus Y one square, तो हमें मिल जाएगा रूट थर्टी सेवन। उसी तरह से दूसरा चेक करते हैं Q R, again X two minus X one square plus Y two minus Y one square, हमें मिल जाएगा रूट थर्टी सेवन। तो यहीं से पता चल जाता है कि ये आइसोसेलेस है। अब तीसरी साइड बची है पी आर, उसको भी हम निकाल देते हैं, तो उसका आंसर हमें मिलता है टू, यानी कि P Q is equal to root thirty seven, Q R is equal to root thirty seven, P R is equal to two. तो कोई भी दो साइड इक्वल हो गई तो P Q is equal to Q R है, तो हाँ ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। One card is drawn from a well shuffled deck of fifty two cards. Find the probability of getting first a king of red colour, second a face card and a spade. तो देखो हम देखते हैं सबसे पहले कि टोटल कार्ड कितने होते हैं, फिफ्टी टू होते हैं, ठीक है। And face card are king, queen and jack, तीन फेस कार्ड होते हैं हमारे पास, तो हर एक के पास फोर कार्ड होते हैं, ठीक है। तो मैं पहला क्वेश्चन सेकंड करवा रहा हूँ फेस कार्ड वाला, ठीक है। उसके बाद हम किंग ऑफ रेड कलर की बात करेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ कार्ड हमारे पास कितने हुए, ट्वेल्व हुए फेस कार्ड। तो P of getting a red face card, ठीक है, only sorry red face card नहीं, getting a face card, तो number of face card divided by total, तो ट्वेल्व फेस कार्ड है टोटल, जैक क्वीन और किंग डिवाइडेड बाय फिफ्टी टू। इसे हम सॉल्व सिंप्लीफाई करते हैं तो थ्री अपॉन थर्टीन आता है, ठीक है। तो फेस कार्ड के लिए ये आंसर है। अब आएगा हमारे पास किंग ऑफ रेड कलर के लिए, टोटल फिफ्टी टू है, किंग ऑफ रेड कलर कितने हैं हमारे पास, दो ही है, एक हार्ट और डायमंड, तो two upon fifty two answer क्या हो जाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी सिक्स। स्पेड की बात करते हैं तो हर एक कार्ड में स्पेड होता है, टोटल कितने कार्ड होते हैं, थर्टीन होते हैं हमारे पास, टू से लेके नाइन एक इक्का होता है, फिर सॉरी टू से लेके टेन और एक इक्का जिसे हम एस कहते हैं, और फिर जैक क्वीन और किंग, तो सब में एक एक स्पेड होता है। स्पेड के लिए क्या है प्रोबेबिलिटी फिफ्टी टू, और हर एक में स्पेड का कार्ड थर्टीन होता है, तो क्या होता है thirteen upon fifty two, one upon four हो जाएगा आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं thirty two. A box contain ninety disc where are number from one to ninety. Disc है, उनको नाम दिया गया है, वन से लेकर नाइन्टी तक नंबर दिए गए हैं। तो हमें आंसर लाना है कि for two digit number probability, perfect square probability and number divisible by three. तो देखो वन से लेके नाइन्टी है तो टू डिजिट के लिए बात हो रही है, तो टू डिजिट कितने होंगे? तो वन से लेके जो नाइन तक नंबर होंगे वो तो वन डिजिट हुए, ठीक है, तो उसको नाइन्टी में से माइनस कर दो तो हमें टू डिजिट नंबर मिल जाएंगे। टेन से लेके नाइन्टी तक एटी वन है टोटल, ठीक है, तो वैसे कितने होंगे एटी वन। तो हमारा आंसर क्या होगा कि total number of disc for two digit, तो टू डिजिट नंबर एटी वन है और टोटल नंबर कितना है नाइन्टी है, ठीक है, टोटल नंबर हमारे पास कितना है नाइन्टी डिस्क है, तो हमारा आंसर होगा नाइन अपॉन टेन होगा। सेकंड क्वेश्चन देखो, अ परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है, तो परफेक्ट स्क्वायर हमें पता है क्या होते हैं, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, हाईएस्ट कितने हैं नाइन का स्क्वायर एटी वन, तो परफेक्ट स्क्वायर कितने आए नाइन, हमें नाइन्टी तक ही जाना है इसलिए टेन का स्क्वायर हंड्रेड था पर वो नाइन्टी के अंदर नहीं आता है, तो फेवरेबल नाइन है और टोटल कितने हैं नाइन्टी, तो नाइन अपॉन नाइन्टी क्या हो जाएंगे वन अपॉन टेन हो जाएगा आंसर। और उसके बाद लास्ट है कि टोटल नंबर कितने हैं जो फाइव से डिविजिबल होते हैं, तो फाइव वन से लेके नाइन्टी तक, तो वो कितने होते हैं एटीन होते हैं, ठीक है, five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty etcetera आप काउंट कर सकते हो, या तो सीधा ही नाइन्टी को फाइव से डिवाइड कर दो, वन से काउंट करना, तो एटीन फाइव ज़ा हो जाएगा। तो एटीन नंबर है जो फाइव से डिविजिबल है, तो eighteen upon ninety divided by one upon five हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty three, find the coordinate of point trisection of line segment joining four minus one and negative two and negative three. Trisection का मतलब होता है लाइन सेगमेंट को तीन इक्वल हिस्सों में डिवाइड करना, ठीक है, तो उसे कुछ इस तरह से हम देख सकते हैं कि ए है फोर माइनस वन लिया, बी हमने माइनस टू माइनस थ्री लिया, और उसमें ये भी वन होता है और ये भी वन होता है, दोनों का मिला के मैंने यहाँ पे टू लिखा हुआ है, ठीक है, तो ए पी और पी बी का डिस्टेंस कितना है टू, तो हमारा ये एम वन है और हमारे पास ये एम टू है, यहाँ पे टू आएगा, तो M one one M two two है, एक्स वन फोर है और एक्स टू है नेगेटिव टू, वाई वन और वाई टू दिया हुआ। हम इसका फॉर्मूला लगाएंगे तो एक्स और वाई हमें पी मिल जाएगा टू और माइनस फाइव बाय थ्री, तो हमें कोऑर्डिनेट मिलेगा पी क्या होगा टू और माइनस फाइव बाय थ्री मिल जाएगा। हमें कोऑर्डिनेट सारे फाइंड करने, पी और क्यू भी फाइंड करना है जितने भी पॉइंट्स बीच में है, ट्राइसेक्शन वन, यहाँ पे भी वन और यहाँ पे भी वन, तो पी हमें मिल गया। अब हम क्या फाइंड करेंगे, क्यू फाइंड करेंगे।
तो क्यू के लिए क्या होगा, तो क्यू के लिए अगर ये पूरा डिस्टेंस देखा जाए सिमिलरली तो ये टू हो जाएगा और ये वन हो जाएगा। तो सिमिलर उसी पैटर्न से हमें क्यू भी मिल जाएगा zero minus seven by three. उसको करने का एक और तरीका भी था कि जैसे कि पी हमें क्या मिल गया अभी, पी हमें मिल गया है two minus five by three. अब देखो इस टू को भूल जाओ, ये वन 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 है ना, तो ये जो क्यू है उसको हम मिड पॉइंट से भी निकाल सकते हैं क्योंकि डिस्टेंस तो सेम है। तो x one plus x two by two, तो टू देखो माइनस टू ज़ीरो हो जाएगा और टू, तो पहला कोऑर्डिनेट तो ज़ीरो आएगा जो कि हमें मिल गया। दूसरा minus five by three plus minus three y one plus y two divided by two, तो माइनस फाइव ये थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा और नीचे थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, तो माइनस फोर्टीन नीचे three into two two seven ज़ा, तो क्या आएगा zero negative seven by three. तो आप ऐसे भी मिड पॉइंट से निकाल सकते थे, ये आई थिंक शॉर्ट रहता और ये तो है ही हमारे पास। ओके, तो हमें जो कोऑर्डिनेट के पॉइंट्स कहते हैं, एक पी आंसर है और एक क्यू आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं thirty four. A sum of seven hundred is used to seven cash prizes of student of a school for their overall academic performance. If each prize is twenty less than its preceding prize, find the value of each prize. अब टोटल सेवन हंड्रेड रुपीज़ है जिसको कैश प्राइस में डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब हर एक बच्चे को जो पैसा मिल रहा है उसको कंजिक्यूटिवली, जैसे उसके बाद के बच्चे को मिलेगा उसको बीस मिल जाएगा, तो ये कंटिन्यूसली डिक्रीज होता जा रहा है, यानी ये एपी का क्वेश्चन है। तो सबसे पहला बच्चा है उसको हम मान लेते हैं ए, ए पैसे मिले हुए हैं, ठीक है। दूसरे बच्चे को उससे बीस कम मिलेंगे तो ए माइनस बीस, उसके तीसरे बच्चे को बीस और कम मिलेंगे तो ट्वेंटी माइनस और करो तो ए माइनस फोर्टी, चौथा हो जाएगा ए माइनस सिक्सटी, इस तरह से बढ़ता जाता है। तो क्या होगा, ए के बराबर हमने ए लिया है फर्स्ट टर्म, और डिफरेंस क्या आएगा, तो डिफरेंस सब में आएगा नेगेटिव ट्वेंटी, ठीक है। A minus twenty, A, A two, ये ए वन है और ये A two, A two minus A one करेंगे तो, तो हमें डिफरेंस मिलेगा negative twenty. Sum of rupees हमें S N is equal to seven hundred दी गई है। हमें पूछा है कि वैल्यू ऑफ ईच प्राइसेस क्या होंगे, तो हमें पहले ए फाइंड करना है। तो हमें एस एन है हमारे पास, ए है, डी है, तो हम सबसे पहले क्या फाइंड कर लेते हैं, ए फाइंड करते हैं। तो एस एन is equal to क्या होगा, N by two, two A plus N minus one D. A के बराबर तो ए है, डी के बराबर नेगेटिव ट्वेंटी और एस एन के बराबर सेवन हंड्रेड। सारी ही चीज़ें हम इक्वेशन में रखेंगे तो हमें ए मिल जाएगा वन सिक्सटी। तो हमें सबसे पहली प्राइस हर एक बच्चे को जो फर्स्ट आएगा उसको मिलेगी वन सिक्सटी, सेकंड आएगा उसको बीस और कम कर दो तो वन फोर्टी, उसके बाद बीस और कम कर दो वन ट्वेंटी, इस तरह से प्राइस मिलेगी। First prize one sixty, second, third, fourth, fifth, six और सेवन्थ, इसी तरह से प्राइस मिलेगी।
नेक्स्ट आ रहा है section D, answer the following 35 to 39, 4 marks each. ठीक है, पाँच क्वेश्चन है चार मार्क्स के। तो क्वेश्चन देखो पहला थर्ड चैप्टर में से है। A boat goes 30 kilometre upstream and 44 kilometre downstream in 10 hours. ठीक है, ये लेंदीएस्ट क्वेश्चन है काफ़ी। अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का जो क्वेश्चन होता है इस तरह से थोड़ा लेंदी है कैलकुलेशन में, बाकी वही का वही इक्वेशन सॉल्व करना है। तो पहला है अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम, उसके बाद है थर्टीन आवर में फिर से अपस्ट्रीम फोर्टी किलोमीटर है, फिफ्टी फाइव किलोमीटर डाउनस्ट्रीम। तो पहले स्टेटमेंट से एक इक्वेशन बनेगा, सेकंड स्टेटमेंट से दूसरा इक्वेशन बनेगा। तो देखो हम इस तरह से लिख सकते हैं कि इस बोट की जो स्पीड है हम उसको एक्स किलोमीटर पर आवर मान लेते हैं और स्ट्रीम की जो स्पीड है उसको वाई किलोमीटर पर आवर। तो डाउन स्ट्रीम क्या होता है, दोनों का एडिशन होता है, और अपस्ट्रीम में क्या होता है, बोट की स्पीड आगे होती है एक्स माइनस वाई। एक खास अच्छे से याद रखना। चलो इसी स्टेटमेंट को लिखते हैं हम सबसे पहले कि distance of three kilometre divided by speed and distance of forty four kilometre divided by speed of downstream is equal to ten. ये कैसे आता है तो हम टाइम कंपेयर करते हैं एक्चुअली। ये ऐसा मान लो T one plus T two is equal to T, तो टोटल टाइम है टी। इस टी वन का मतलब होता है जो पहली बार गए थे अपस्ट्रीम में, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस थर्टी किलोमीटर है और स्पीड अपस्ट्रीम की, तो इसलिए यहाँ पे डिस्टेंस अपॉन स्पीड लिखा हुआ है इन दोनों को। सिमिलरली दूसरा जो टी टू लिखा है मैंने उसका भी मतलब डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, पर ये डाउन स्ट्रीम के लिए, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट को अच्छे से समझना, इसलिए यहाँ पे टेन लिखा हुआ है क्योंकि ये टाइमिंग है, ये भी टाइमिंग है, इसलिए डिस्टेंस टाइम का फॉर्मूला एक्चुअली क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। तो इन दोनों को उसी फॉर्मूले में यहाँ पे लिखा और ये तो टोटल टाइम था ही। तो thirty upon x minus y plus forty four upon x plus y is equal to ten. Similar तरीके से सेकंड इक्वेशन बना देते हैं, पहला बन गया तो दूसरा बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। Forty upon x minus y, fifty five upon x plus y. अब यहाँ से कैलकुलेशन स्टार्ट होती है हमारी कि one upon x minus y को हमें यू लेना पड़ेगा, one upon x plus y को हमें वी लेना पड़ेगा। देखो हम इस तरह से ले लेते हैं तो हमारा इक्वेशन क्या बन के रेडी हो जाएगा, thirty u plus forty four v is equal to ten, and ये वाला बन जाएगा forty u plus fifty five v is equal to thirty. तो इसे हम सॉल्व करते हैं, तो सब्सटीट्यूशन मेथड से हम यूज़ करते हैं, कोई भी मेथड लो इस क्वेश्चन में लेंदी ही होने वाली है, इसलिए मैं सब्सटीट्यूशन यूज़ कर रहा हूँ कि ten minus forty four v हो जाएगा और u is equal to ten minus forty four v upon thirty. अब यू की जो भी वैल्यू आई मैं यहाँ पे फोर्थ इक्वेशन में पुट कर दूंगा, ten minus forty four v plus fifty five v. इसे पूरा हम सॉल्व करेंगे तो मुझे v की वैल्यू मिलेगी वन अपॉन इलेवन पूरा सॉल्व करने के बाद। अब v की वन अपॉन इलेवन मिले तो उसको वापस हम थर्ड में रख देंगे ताकि हमें u की वैल्यू मिल जाए, तो u is equal to मिल जाएगा वन अपॉन फाइव। अब u और v मिल गए तो हमें x और y भी मिल जाएंगे, क्योंकि u के बराबर क्या था वन अपॉन फाइव मिला, one upon x minus y, तो x minus y reverse करो इनको इक्वेशन में, x minus y is equal to five. Similarly v x plus y is equal to eleven.
तो हम इसे सॉल्व करेंगे, x minus y x plus y दोनों को ऐड कर देंगे तो x की वैल्यू मिल जाएगी एट और y की वैल्यू हमें मिल जाएगी थ्री। तो x is equal to eight और y is equal to three. तो ये जो स्पीड ऑफ बोट थी वो एट किलोमीटर पर आवर थी और स्पीड ऑफ स्ट्रीम जो है थ्री किलोमीटर पर आवर। ठीक है, इस क्वेश्चन को करने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि लेंदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। A part of monthly hostel charge is fixed and the remaining depend upon the number of days one has, uh, taken food in the mess. When a student take a food for 20 days, she has to pay 1000 as a hostel charge, where a student B who take food for 26 day pay 1180. अब देखो क्वेश्चन को अच्छे से समझो कि एक तो फिक्स चार्ज है और उसके बाद रिमेनिंग चार्ज जो है वो लग रहा है। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि फिक्स चार्ज क्या है हमारे पास। तो हम फिक्स चार्ज की बात करते हैं, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ fixed charge is equal to x, और जो, आ, फूड के लिए जो चार्ज है, ओके, तो फूड चार्ज के लिए हम ले लेते हैं वाई रुपीज़। ओके, तो पहला इक्वेशन क्या बनेगा कि फिक्स चार्ज तो रहेगा ही, उतना तो देना ही है, और उसके बाद जिस, अ, हिसाब से आप फूड लेते हो उसके हिसाब से पे करना है। ट्वेंटी डेज़ के लिए पे किया है तो ट्वेंटी इंटू वाई, तो टोटल कितना है वन थाउजेंड पे किया हुआ है स्टूडेंट ए ने, फॉर स्टूडेंट ए। अब सिमिलरली हम स्टूडेंट बी की बात करते हैं, फॉर स्टूडेंट बी, तो उसका क्या होगा, वो भी फिक्स चार्ज पे करेंगे और कितने दिन के लिए twenty six y is equal to क्या हो जाएगा one one eight zero total charge है उनका। ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड इक्वेशन है। तो अब हम क्या कर देते हैं, सेकंड इक्वेशन में से इक्वेशन टू में से फर्स्ट इक्वेशन माइनस कर देते हैं एलिमिनेशन मेथड से। तो होगा क्या, x plus twenty six y is equal to one one eight zero, x plus twenty y is equal to one zero zero. Minus करते हैं तो ये सिक्स वाई बच जाएगा, ज़ीरो एट और वन बचेगा यहाँ पे, तो y is equal to क्या होगा थर्टी। तो जो डेली चार्जेस है कॉस्ट फूड पर डे वो कितना है थर्टी है। अब हम किसी एक में रख देते हैं, फर्स्ट इक्वेशन में रख देते हैं इसको twenty into thirty is equal to one thousand. तो x plus twenty into thirty कितना हो जाएगा six hundred is equal to one thousand. तो x is equal to one thousand minus six hundred, तो x is equal to कितना होगा फोर हंड्रेड। तो फिक्स चार्ज है वो कितना होगा फोर हंड्रेड होगा।
ठीक है, तो x is equal to four hundred and y is equal to thirty rupees. Thirty nine देखते हैं, divide three x square minus x cube minus three x plus five divided by x minus one minus x square and verify the division algorithm. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है वो आपके 2.3 एक्सरसाइज का है आई थिंक। तो इसे हम किस तरह से करते हैं, सबसे पहले तो डिसेंडिंग पावर में लिख देते हैं। ये स्क्वायर है तो इसे पहले नहीं लिखना है, हमें सबसे पहले एक्स क्यूब को लिखना है। तो देखो कुछ इस तरह से x cube plus three x square minus three x plus five, और यहाँ भी जो है उसे भी हम हाईएस्ट पावर आगे लिखेंगे, तो minus x square plus x minus one. तो ये क्या हो जाएगा, क्वोशेंट यहाँ पे है, रिमाइंडर यहाँ पे है, सारी चीज़ें अंदर जो होता है उसे हम डिविडेंड कहते हैं, ये जो होता है वो डिवाइज़र होता है, और क्वोशेंट और रिमाइंडर। तो हमारा वेरीफाई, ये तो डिवाइड हो गया, आपका रिमाइंडर थ्री बचेगा, डिवीजन प्रोसेस आपको पता है। तो वेरीफाई करना है डिवीजन एल्गोरिदम, तो हम इसे स्टेटमेंट में लिख देते हैं dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो उसे हम इस तरह से कर देंगे कि डिविडेंड हमारे पास क्या है, ये है, राइट हैंड साइड पे हमारे पास इतना पोर्शन था divisor into quotient plus remainder, तो उसे हम सॉल्व करेंगे तो दोनों सेम ही मिलेंगे। तो L H S is equal to R H S, तो इसे वेरीफाई कहा जा सकता है। ठीक है, वेरीफाई हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो थर्टी नाइन है उसके और में है। Divide polynomial p of x by polynomial g of x and find quotient and remainder. तो सिंपल है क्वेश्चन, उसी तरह से x raise to four minus three x square. अब देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं, इसका मतलब ये होता है जीरो इंटू एक्स क्यूब है, ठीक है, उसका कोई मतलब नहीं होता है इसका, बट हमें लिखना होता है यहाँ पे, क्योंकि हमें पावर में जो सब्ट्रैक्शन करना है उसमें मिस्टेक ना हो। एक्स क्यूब में से ही एक्स क्यूब लाइक टर्म जो होते हैं उसी में से वो जाता है। तो x square minus x plus one से हम उसे डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो रिमाइंडर आपको कितना मिल जाएगा एट, और क्वोशेंट मिल जाएगा आपको ये। ओके, थर्टी सिक्स एंड थर्टी एट और एक क्वेश्चन और में है थर्टी, टोटल थ्री क्वेश्चन है जो कंस्ट्रक्शन में है, कंस्ट्रक्शन चैप्टर के है, ठीक है। तो वो मैं इस वीडियो में इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, वो तीनों ही क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे, क्योंकि उसके लिए अलग सॉफ्टवेयर एंड वेबसाइट यूज़ करना पड़ता है इसलिए, ठीक है। तो पूरा पेपर हो चुका है, सिर्फ कंस्ट्रक्शन के क्वेश्चन बाकी है जो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। तो स्टे ट्यून, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।